हेलो गाइज मैं हूँ पपू और आप सबको आसानी से दिखरा होगा निपात तो गाइज आपसे इस तरह के सवाले पुछा जा सकता है कि निपात क्या है निपात किसे कहते है निपात का क्या मतलब है निपात का परिभासा क्या होता है निपात से आप क्या समझते है तो से आप क्या समझते हैं यह सब कुछ भी पूछ दिया जाता है तो आपको बिल्कुल डरना नहीं है आज मैं जो बताऊंगा आपको वही लिखकर आ जाना है और हां इस वीडियो में हम बात करेंगे निपात के बारे में और इसके जो परकार होते हैं अगले वीडियो में हम बा अतरिक्त भार देने के लिए जिन सब्दों का परियोग किया जाता है उसे ही निपात कहते हैं यहां पर परिभासा आपको समझ में नहीं आया होगा यहां पर उदाहरन आप समझिए उदाहरां में मैंने लिख रखा है भी तो तक केवल ही मात्र मत क्या हां जी नहीं न कास जी हां कास की तो पर सिर्फ सा ठीक लगभग करीब तकरीबन आदी ये जो सब्द आपको दिख रहे हैं ये सभी के सभी सब्द जो हैं यहाँ पर आपके सामने दिख रहा है कि मम्ता ने मुझसे बात तक नहीं की तो यहाँ पर अगर तक नहीं रहेगा तो आप इसे पढ़ेए कि मम्ता ने मुझसे बात नहीं की और जैसे यहाँ पर तक लग जाता है अब तक लगा दिये तो पढ़ेंगे तो क्या आपको दिख रहा है कि ममता ने मुझसे बात तक नहीं की यानि इसमें जोर लग रहा है यानि इसमें भार लग रहा है तो यहाँ पर यह जो सब्द आपको दिख रहा है तक तक हमारा क्या हो गया ये निपात हो गया ये निपात है क्यों हो गया क्यों कि इसमें देख सकते हैं भार लग रहा है यानि इसमें बल लग रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ममता ने मुझसे बात तक नहीं की ठीक है और आगे मैंने एक्जामपल लिख रखा है यहाँ पर गौर कीजिए आगे मैंने लिख रखा है कि कल सभी अस्कूल जाएंगे अगर तक अगर हम पढ़ेंगे तो कल सभी अस्कूल तक जाएंगे यानि इसमें जोर देना पड़ रहा है यानि भार देना पड़ रहा है इसमें बल देना पड़ रहा है या नहीं तो यहाँ पर तक आपको दिख रहा है तक हमारा क्या हो गया निपात हो गया तो गाईज यहाँ पर जितने भी आपको चीजे दिख रहे हैं यह सभी के सभी निपात है ठीक है तो निपात आपको आया के नहीं आया और भी उधारन से आप समझे यहाँ पर आपको दिख रहा ह लेकिन ऐसे पढ़ा जाए कि सिक्षक अस्कूल में केवल आते हैं तो यहाँ पर यह इसमें भार लग रहा है इसमें बल लग रहा है तो केवल हमारा क्या हो गया निपात हो गया यह चीज़ा आप ध्यान दिजेगा इसके बाद आगे आप असानी से देख सकते हैं मैंने लिख रहा है कि कल सिक्षक भी आएंगे यानि भी हमारा क्या हो गया निपात हो गया इसके बाद रामु को आज रात रुकना ही पड़ेगा यानि ही हमारा क्या हो गया निपात हो गया इसके बाद आगे मैंने लिख रहा है कि कल से मैं भी आपके साथ अस्कूल आऊंगा यानि ये जो भी है ना भी हमारा क्या हो गया निपात हो गया और इसके बाद आगे मैंने लिख रहा है कि ममता ने तो हद कर दी ममता ने तो हद कर दी यानि तो हमारा क्या हो गया निपात हो गया निपात हो गया इसके बाद है कि उसने क्या कहा यानि उसने क्या कहा या यह जो क्या है यह हमारा निपात हो गया इसके बाद आप देख सकते हैं हां सचमुच में शांप देखा यानि हां हमारे इसमें क्या है निपात है तुम वहां नहीं जाओगे यानि इसमें नहीं हम बारे में आ गया होगा तो इस वीडियो के लिए लाइक कर दिजेगा और मैं आगले वीडियो में मैं आपको निपात की धेर सारे परकार लेकर के आऊंगा धेर सारे क्या मतलब जितना हांगे उतना ही लेकर के आऊंगा और परकार के बारे में चर्चा करेंगे तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक लिए जय हिंद, जय भारत!